cgboard कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों को गणित सब्जेक्ट के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न दे देता हूँ। जो प्रश्न मैं आप लोगों को दे रहा हूँ ये सारे प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वार्षिक पेपर में आपको यहीं से प्रश्न देखने को मिलेगा। और मैंने आईएमपी सूची पहले ही बना दिया है, तो आईएमपी सूची में पूरा जितना भी प्रश्न टिक कराया ना वो सारे प्रश्न ही बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आपको उन सभी प्रश्नों को देखना है और साथ ही साथ वस्तुनिष्ठ प्रश्न को भी देखना है। तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न में कौन कौन सा आ सकता है मैं बता देता हूँ। ये अध्याय नौ और अध्याय दस से है, गणित सब्जेक्ट के अध्याय नौ और अध्याय दस। तो त्रिकोणमिति वाला जो अध्याय है उससे कौन कौन से प्रश्न देखने को मिलेगा और इसको उत्तर क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो, पहला है, यदि टेन थीटा बराबर वन अपान करनी तीन हो तो थी, थीटा का मान होगा, तो उत्तर क्या लेना है, तीस अंश। ठीक है, त्रिकोणमिति सारणी में चेक कर लेना, तीस अंश यहाँ पे दिखाएगा, गलत रहेगा तो सही ऑप्शन चेक कर लेना। ठीक है, अगर मैं तीस ले लेता हूँ और मान लो यहाँ पे पैंतालीस है, साठ है या नब्बे है, तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा रहेगा। ठीक, दूसरा देखते हैं, यहाँ पे है दो sine thirty upon cos sixty का मान होगा, तो इसका मान कितना होगा, ये जो दो दिखाई दे रहा है यही इसका मान होगा। क्यों? क्योंकि साइन को अगर मैं कॉस में चेंज करूंगा तो कॉस और आ, ये कॉस बन जाएगा और ये पहले नीचे वाला ही कॉस है, तो कॉस का क्या हो जाएगा, कट जाएगा। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे सिर्फ बचे क्या दो, और कॉट पचासी और यहाँ पे है कॉस पचहत्तर दिया है, को प्रदर्शित किया जा सकता है कह रहा है। तो कॉट को चेंज करेंगे तो टेन में चेंज होगा, तो टेन में चेंज होगा तो नब्बे होने के लिए कितनी की आवश्यकता है, पंद्रह की ना, तो टेन पंद्रह कहाँ पे दिया हुआ है, सॉरी पाँच, सॉरी टेन पाँच ना, पाँच की आवश्यकता है नब्बे होने के लिए, और इसको कितने की आवश्यकता है, पच्चीस और पाँच अस्सी, हाँ ठीक है नब्बे पंद्रह की, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका उत्तर हो जाएगा। इसी तरह से चौथा प्रश्न देखो, ये साइन है और ये कोसेक है, तो ये साइन और कोसेक, साइन के उल्टा क्या होता है, कोसेक होता है, कोसेक के उल्टा साइन होता है, तो ये दोनों एक दूसरे से कट जाएगा तो बचेगा क्या, सिर्फ एक बचेगा। इसके बाद है किसी समकोण त्रिभुज में एक न्यूनकोण थीटा के सापेक्ष कर्ण और लंब के समा, लंब के अनुपात को कहते हैं। तो लंब के अनुपात को क्या कहते हैं, तो कर्ण बटा अगर लंब लेंगे तो कर्ण बटा लंब किसमें होता है, कोसेक में होता है, तो कोसेक होगा। छठवां है टेन पैंतालीस गुणित सेक पैंतालीस का मान होगा, तो दोनों का मान एक होता है, तो ये एक ले लेना। इसके बाद सातवां प्रश्न देखो, ए प्लस बी बराबर नब्बे अंश हो तो तब साइन ए बराबर होगा, साइन ए के बराबर जो होगा ना वो कॉस बी होगा। ठीक है, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था तब बताया था कि जब ए होगा तो ए के जस्ट विपरीत बी होगा, लेकिन साइन में उसका मान क्या होगा, साइन में उसका मान जो रहेगा जस्ट कॉस में उसका मान चेंज हो जाएगा, तो कॉस बी इसका उत्तर होगा। और इसके बाद है आठवां प्रश्न, साइन चौसठ और कॉस छब्बीस, तो ये दोनों हल होके ये प्लस और माइनस होके कट जाएगा तो जीरो आएगा। ठीक है, देख लो ये प्रश्न अगर एग्जाम में आता है तो आपको क्या लेना है, जीरो लेना है।
नौवां प्रश्न, one plus tan square theta, ये जो होता है ये कोसेक स्क्वायर इसका सूत्र है। साइन स्क्वायर थर्टी और कॉस स्क्वायर थर्टी का मान होता है एक, सीधा एक ले लेना है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने अभी आपको कुछ प्रश्न बताया, और भी कुछ प्रश्न है उसको भी देख लेते हैं। जैसे कि ये वाला प्रश्न, ठीक है, ये परीक्षा बोध से है, तो परीक्षा बोध में जो प्रश्न है उसको भी देख लेते हैं, छोड़ना तो हमें किसी को भी नहीं है। तो यहाँ पे देखो, यदि x बराबर साइन थीटा तथा y बराबर कॉस थीटा हो तो x square plus y square का मान होगा, तो इन दोनों का मान क्या होगा, एक होगा ना। तो यहाँ पे आपको क्या लेना है, एक लेना है, ये आ जाएगा। यहाँ पे x और y दिया है तो फिर यहाँ पे भी वैसे ही कह रहा है, तो यहाँ पे a और a दोनों उभयनिष्ठ निकल जाएगा तो a का वर्ग हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो क्या लेना है, a का वर्ग। आ, तीसरा देखो, यहाँ पे a है, यहाँ भी a है, a दोनों में से अगर बाहर निकलेगा तो a बाहर आ गया, तो ये बन रहा है, और इसका मान कितना होता है, एक होता है, तो मतलब b इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखो, समकोण ये लंब और कर्ण बोला है, अनुपात बोला है ना, तो लंब और कर्ण किसमें होता है, साइन में होता है, तो साइन क्या रहेगा, इसका उत्तर रहेगा। जस्ट उल्टा कर दिया। देखो अभी जैसे मैंने प्रश्न आपको दिखाया था तो उसमें कर्ण और लंब कहा था, इस बार लंब और कर्ण कर दिया, तो साइन होगा इसका उत्तर। निम्नलिखित में सर्वसमिका नहीं है, कौन सा नहीं है, तो ये दोनों सर्वसमिका है कि नहीं, देखो ये तो सर्वसमिका मुझे पता है, इसका उल्टा ये होता है, इसका उल्टा ये होता है, लेकिन इसका उल्टा ये नहीं होता, मतलब यही सर्वसमिका नहीं है। छठवां देखो, साइन ए अल्फा बराबर तीन अपान पाँच कॉस अल्फा बराबर चार अपान पाँच हो, तब साइन स्क्वायर अल्फा और कॉस स्क्वायर अल्फा, तो ये तीन मतलब नौ और पच्चीस, सोलह और पच्चीस, तो ये दोनों जुड़ जाएगा, तो जुड़ने के बाद कितना हो पच्चीस, और हाँ पच्चीस का वर्ग मतलब ये रहेगा, ठीक है, ये पच्चीस मैं सॉरी पाँच करो पच्चीस, तो नौ और सोलह, ठीक है, तो यहाँ पे ये दोनों कट के एक प्राप्त होगा, तो इतना आ जाएगा उत्तर, ठीक है, तो एक ले लेना है इसमें। आगे देखते हैं, यहाँ से दो प्रश्न आएगा ना इस अध्याय से, तो छोड़ना तो नहीं है हमें, सभी को देखना है। मैं यहाँ पे सबसे आसान तरीके से इसे बता रहा हूँ। यहाँ पे साइन थर्ट सिक्सटी है और यहाँ पे कॉस थर्टी, इन दोनों का मान दिया हुआ है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे वर्ग करके, तो वर्ग करके जोड़ेंगे तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा, इसका उत्तर आ जाएगा एक आ जाएगा। टेन थीटा बराबर एक हो तब इसका मान कितना होगा, पैंतालीस अंश होता है ना, तो पैंतालीस ले लेना है। साइन और ये कॉस अभी जस्ट है, इसके बारे में मैंने बताया था, ठीक है, लेकिन उसमें क्या लगा था, दो लगा हुआ था, लेकिन यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपको लेना है एक लेना है, क्योंकि कुछ भी नहीं लगा है मतलब एक आ जाएगा। यहाँ पे देखो ये दोनों तो कट गया, कॉट और टेन है मतलब कट जाएगा, तो बचे क्या तीन, सीधा तीन लेना है। ऐसे प्रश्नों को ऐसे ही बनाना है आपको, ठीक है, दिमाग ऐसे ही लगाना है, बहुत आसानी से बन जाएगा।
ग्यारहवा देखो, दो साइन थीटा बराबर करनी तीन हो तो थीटा का मान होगा, तो थीटा का मान होगा तो कितना होगा, तो इसका उत्तर आपको ले लेना है साठ अंश ले लेना है। बारहवा, यदि तीन टेन थीटा बराबर करनी तीन हो तो थीटा का मान होगा, तो इसका उत्तर क्या लेना है, इसका उत्तर आपको तीस अंश ले लेना है। यदि कॉस थीटा साइन थीटा बराबर कॉस स्क्वायर थीटा हो तो थीटा का मान होगा, तो थीटा का मान कितना होगा, ये होगा पैंतालीस और नब्बे। Tan ninety minus ninety minus theta, तो ये कॉट में हो जाएगा, तो आपको कॉट लेना है। ये जो पंद्रहवां प्रश्न दिखाई दे रहा है, साइन नाइन्टी माइनस थीटा और कॉस नाइन्टी माइनस थीटा दिया हुआ है, और यहाँ पे क्या है, ये कॉस और ये, ये इसका मान तो एक आएगा, मुझे पता चल गया, ठीक है। ये साइन में चेंज हो जाएगा, ये कॉस में चेंज हो जाएगा, तो आएगा तो क्या आएगा, दोनों ऊपर नीचे कट जाएगा, कटे कटने के बाद एक बचेगा, तो क्या ले लेना है यहाँ पे उत्तर एक ले लेना है। इसी तरह से साइन स्क्वायर ये, ये दोनों का मान भी एक होता है, एक ले लो। यहाँ पे देखो ये और ये दोनों बराबर है, ठीक है, बराबर है, इसका मतलब क्या है, इसका भी मान एक होगा। यहाँ पे देखो ये दोनों भी बराबर तैंतीस तैंतीस, और ये साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर, मतलब इसका जो सूत्र होता है उसमें ये क्या होगा, बराबर हो जाएगा, मतलब एक आएगा यहाँ भी। इसके बाद साइन स्क्वायर थीटा माइनस एक, इसका क्या होगा, तो sorry sec square theta minus एक कह रहा है, तो ये हो जाएगा, देखो सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक मतलब टेन में होता है, ठीक है, वन माइनस साइन दिया है मतलब कॉस में होगा, और ये कोसेक दिया है तो कोसेक का क्या होता है, कोसेक का होता है ये सेक होता है। कोसेक यहाँ पे दिया है, एक मिनट, कोसेक का क्या होगा, कोसेक स्क्वायर थीटा, इसका होगा कॉट होगा, ठीक है, कॉट में होता है, तो कॉट ले लेना है इसमें। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो टेन नाइन्टी माइनस सिक्सटी दिया हुआ है ना, साठ अंश, तो बचेगा कितना, ये कॉट में तीस अंश हो जाएगा, तो कॉट में तीस अंश होगा, इसका मतलब ये है कि इसका उत्तर जो है वो हो जाएगा वन अपान करनी तीन हो जाएगा, ठीक है, ये इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक। नहीं ये तो बीस में, टेन में, टेन में वन अपान करनी तीन, तीस, टेन तीस, ठीक है। और इसी तरह से टेन के यहाँ पे कितने आ रहे हैं, पैंतालीस, पैंतालीस अंश में मान कितना होता है, टेन के पैंतालीस अंश में मान होता है एक होता है, तो एक ले लेना है। यहाँ पे साठ अंश में कितना होगा, टेन के साठ अंश में करनी तीन होता है ना, तो करनी तीन ले लेना है यहाँ पे। और टेन थर्टी और सेक थर्टी दिया है, तो वन अपान वन कट कट जाएगा, तो ये सिर्फ एक बचेगा यहाँ भी। देखो बार बार एक आ रहा है उत्तर में, मतलब अगर इससे प्रश्न आता है तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ये पूरा सॉल्यूशन में बन जाता है। सेक पैंतालीस और कोसेक कॉस पैंतालीस दिया हुआ है, तो वन अपान ये कॉस चेंज हो जाएगा, कॉस और कॉस कट गया तो मतलब यहाँ भी एक आ जाएगा। इसी तरह से टेन कॉट ये भी कट जाएगा, ये वन अपान कॉट में चेंज कर लेते हैं या इसको टेन में चेंज कर लेते हैं, तो टेन टेन कट गया, या कॉट या ये इसको कॉट करके चेंज काट देंगे, तो यहाँ भी क्या आएगा, एक आएगा। इस तरह से देखो बहुत आसान था। चलो अब देख लेते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति देख लेते हैं।
देखो यहाँ पे प्रश्न आपको दिखाई दे रहा होगा, एक मिनट मैं इसे दिखा देता हूँ पूरा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर नब्बे अंश तथा कोण सी बराबर थीटा हो तो साइन स्क्वायर थीटा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा का मान एक होता है, तो यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखो थीटा बराबर अगर तीस अंश रखते हैं थीटा के मान, तो यहाँ यहाँ पे तीस अंश आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मान कितना आएगा, यहाँ पे डायरेक्ट एक आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी रखो मान तो एक ही रहेगा, क्योंकि ये दोनों मान अगर बराबर है और ये वर्ग वर्ग में दिया और ये दोनों मान बराबर है तो एक का एक ही आएगा। थीटा बराबर ये त्रिकोणमितीय अनुपात परिभाषित नहीं है, तो परिभाषित किसके किसके लिए नहीं है, एक तो ये जीरो अंश में कह रहा है ना, जीरो अंश में एक तो कोसेक है, कोसेक और एक है कॉट, इन दोनों के लिए परिभाषित नहीं है, तो दोनों लेना है आपको, कोसेक और कॉट, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके बाद टेन पैंतालीस अंश दिया हुआ है, तो टेन पैंतालीस अंश, हाँ ठीक है, टेन पैंतालीस अंश में मान कितना होता है, एक होता है। साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा, यहाँ पे साइन नाइन्टी माइनस थीटा हो जाएगा कॉस थीटा हो जाएगा, तो यहाँ पे कॉस ले लो। इसके बाद देखो ये ये कट जाएगा, कितना बचेगा, दो। इसके बारे में मैंने बताया था छठवां में आपको डायरेक्ट दो ले लेना है, ये ऑटोमेटिकली कट गया मान लो। इसका हो जाएगा सिर्फ सेक लेना है, क्योंकि ये सूत्र जो है वो सेक स्क्वायर के अंडर रूट है, इसलिए वर्ग हट जाएगा और सिर्फ क्या बचेगा, सेक थीटा। ये साइन और कॉस ये दोनों कट जाएगा, एक आएगा इसका मान, तो आपको क्या लेना है, एक ले लेना है। ये थीटा बराबर नब्बे अंश के लिए sec square minus tan square का मान खाली स्थान होगा, तो इसका मान क्या होगा, इसका मान हो जाएगा, आ, ये सूत्र बना रहा है कि नहीं बना रहा है मुझे भी पता नहीं, इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। इसके बाद देखो दसवां प्रश्न, नौवां प्रश्न में एक minute, sec square minus tan square का मान एक होना चाहिए, एक होगा, यहाँ पे ये देख लेते हैं, वन प्लस कॉट स्क्वायर और ये कोसेक स्क्वायर होता है, इसका मान कह रहा है। तो त्रिकोणमिति में क्या है, ये एक प्रकार की सर्वसमीका है, तो लिख लो सर्वसमीका, ठीक है। आगे देखो, इसके बाद यहाँ पे टेन नाइनटी माइनस चौंतीस अंश दिया हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टेन को किसमें चेंज करेंगे, कॉट में ना, तो कॉट हो जाएगा और ये घटाएंगे नब्बे में कितना बचेगा, आ, ये छप्पन बचेगा, पाँच छः छप्पन अंश। इसी तरह से यहाँ पे देखो ये साइन में हो जाएगा और ये बचेगा कितना, घटाएंगे तो घटाने पर बचेगा तेईस बचेगा। इसी तरह से ये कॉट में चेंज हो जाएगा और इन दोनों को घटाओ तो छप्पन को घटाते हैं, मतलब छप्पन को नब्बे में घटाते हैं तो चौंतीस अंश बचेगा, ठीक है। यहाँ पे टेन थीटा बराबर एक हो तो थीटा का मान कितना होगा, थीटा का मान हो जाएगा पैंतालीस।
यहाँ पे देखो कॉस में अगर एक हो तो ये 90 अंश होता है, ठीक है, साइन में एक हो तो जीरो अंश में होता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको पता चल गया, ठीक है। साइन सॉरी सॉरी यहाँ पे एक का है तो ये क्या हो जाएगा, 90 अंश होगा, और यहाँ पे एक कह रहा है तो एक जो है वो जीरो अंश में रहता है, जस्ट उल्टा मैं कर दिया था ना, ठीक है, याद रखना। जी, जी एक जो है जीरो अंश में होता है और साइन नाइन्टी अंश में एक होता है मान, तो ये रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं सत्य असत्य देख लेते हैं। सत्य असत्य में देखो ये दोनों हल होके ये और ये, ये माइनस में आ जाएगा, ये गलत है, ठीक है, क्योंकि ये एक रहेगा माइनस कॉस स्क्वायर हो जाएगा, तो एक यहाँ से गायब, इसलिए यह सत्य है कथन पहला वाला। दूसरा देखो ये सही है, सत्य, ये इसका सूत्र है सत्य, ये भी सत्य है, और ये हो जाएगा, ये गलत कह रहा है, इसका मान एक होना चाहिए था, ठीक है, ये कॉस है साइन है एक होता, यहाँ पे साइन कह रहे हैं ये गलत है, ये कॉस में आता मान इसका। यहाँ पे देखो कोसेक कोसेक थीटा, तो इसका होता है वन प्लस कॉट, तो ये कोसेक हो जाएगा, ये सत्य है। बारह और ये दोनों, ये एक हो गया प्लस, और ये दोनों भी एक हो जाएगा, तो एक एक दो, ये सत्य है। ये कॉट कह रहा है ये सत्य है, ये ये भी सत्य है, ठीक है, और ये ये असत्य है क्योंकि इसका मान कॉस होता है ना कि सेक, इसलिए ये असत्य है। Sec square theta minus one, ये असत्य है, ये प्लस वन होता है ना, नहीं नहीं एक मिनट एक मिनट, ये सत्य है, सत्य है, सॉरी सत्य है ना, क्योंकि ये एक उस पर जाके प्लस में हो जाएगा, सत्य है। साइन साठ माइनस कॉस है, इस तरह से दिया हुआ है। अब इसका उत्तर क्या हो जाएगा, तो इसका उत्तर आपको सत्य लेना है, ठीक है। साइन थर्टी अंश का मान अंडर रूट तीन होता है, क्या ये सत्य है या सत्य है? ये तीस अंश में नहीं होता है, साठ अंश में होता है, और ये कॉस थर्टी अंश का मान इतना होता है तो ये सत्य है, और ये साइन तीस अंश में करनी तीन नहीं एक बटे दो होता है, ये गलत है। इसी तरह से sine ninety minus theta cos ये सत्य है, और यहाँ पे क्या दिया, साइन थर्टी और कॉस सिक्सटी का मान के बराबर होता है, एक के बराबर होता है ना सत्य, तो ये सत्य है। और इसका और इसका मान देखो, ये दोनों के मान भी बराबर होते हैं तो ये भी सत्य होगा, ये दोनों के मान भी बराबर होगा तो मतलब ये भी सत्य है, ठीक है, ये भी सत्य है। और टेन का ये कॉट होता है मतलब ये भी सत्य है, और बचा क्या है, अंतिम है कॉस नाइन्टी माइनस थीटा का मान साइन होता है, मतलब ये भी सत्य है। तो अभी मैं जितने प्रश्न बता रहा हूँ आप लोगों को, इन सभी प्रश्नों को अच्छे से देख लेना, ठीक है, जैसे सत्य असत्य जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ, क्योंकि यही से प्रश्न बनेंगे और आपको ना इसे अच्छे से तैयारी कर लेना है।